सुबह सुबह दस साल का राजन घर के अंदर बॉल से खेल रहा था। तभी अचानक उसकी बॉल पास पड़ी एक अलार्म घड़ी से जा टकराती है और घड़ी नीचे गिरकर टूट जाती है। रमा अपने कमरे में ही थी। अरे क्या तोड़ दिया कमबख्त! अरे ये क्या किया बेटे?
मम्मी गलती से हो गया।
तभी रमा गुस्से में अपने कमरे से बाहर आती है और राजन के कान पकड़कर खींच लेती है। ये क्या किया नालायक?
आ, दर्द हो रहा है दादी।
होने दे तो अब क्या तेरे नाना ला कर देंगे मुझे ये अलार्म घड़ी?
दादी माँ गलती से हो गया, माफ़ कर दो ना।
एक तो तेरी माँ वैसे ही कोई सामान नहीं लाई, मुँह उठाकर इस घर में ब्याह करके आ गई, ऊपर से तू सामान तोड़े जा रहा है। माँ जी ऐसे मत कहिए, ये तो छोटा बच्चा है, इसे तो ज़्यादा ज़ुबान मत लड़ा, तेरा बेटा भी तेरी ही तरह नालायक है। तभी सीमा का ससुर किशन वहाँ पर आ जाता है, जो कि अंधा था।
अरे भाई क्या हुआ, बच्चे को इतना क्यों डांट रही हो?
देखिए ना, अलार्म घड़ी तोड़ दी इसने।
तो क्या हो गया, अब घर में बच्चे होते हैं तो सामान तो टूटते ही हैं।
आप ज़्यादा पक्ष मत लीजिए अपने पोते का।
वो तुम्हारा भी तो पोता है रमा।
इसका बाप सौरभ मेरा सौतेला बेटा है, तो इस हिसाब से राजन मेरा सौतेला पोता है।
ये तुम कैसी नीचे दर्जे की बातें करती हो।
<laughs> माँ जी, बच्चे के सामने ये सब मत कहिए, मैं हाथ जोड़ती हूँ। मुझे कुछ नहीं पता, तेरे पति से कह देना मुझे आज ही एक अलार्म घड़ी ला कर दे। माँ जी, ये कहाँ से ला कर देंगे, इनकी तो अभी तनख्वाह भी नहीं आई है। तभी सीमा की देवरानी शीला और देवर शंकर भी वहाँ आ जाते हैं। शंकर दिन भर घर में ही रहता था और शाम को या रात को काम करने जाया करता था, लेकिन कोई नहीं जानता था कि वो क्या काम करता है। आहा, ये भाभी तो हर वक्त अपनी गरीबी के रोने रोती रहती है।
ये सब नाटक है, ये अपने पैसे छुपा कर रखती हैं, सब है इनके पास।
हाँ तो मैं भी जानती हूँ। माँ जी, आपने इसे सिर चढ़ा रखा है, देखो तो झाड़ू भी कैसा लगाया है आज, सारे घर में कचरा पड़ा है। किशन रोते हुए वहाँ से वापस अपने कमरे में चला जाता है, क्योंकि उसे पता था कि वो कुछ भी नहीं कर पाएगा। इस घर में रहना है तो सब काम अच्छे से करने पड़ेंगे, वरना धक्के मार कर निकाल दूँगी तुम तीनों को। नहीं नहीं, ऐसा मत कहिए माँ जी, हम कहाँ जाएँगे, मैं अभी सब फिर से झाड़ू लगा देती हूँ। और आगे से तेरे बेटे ने कुछ तोड़ा तो हिसाब लगा लेना अपना। जल्दी मुझे चाय देकर जाओ, सिर में दर्द हो रहा है। अभी देकर जाती हूँ। शीला तू आराम कर ले, उठने की क्या जरूरत थी। हाँ माँ जी, ये भाभी की वजह से मुझे उठकर आना पड़ा। असल में शीला पैसे वाले घर से आई थी और उसका पति यानी रमा का असली बेटा शंकर अच्छी कमाई करता था, इसलिए रमा उसके साथ व्यवहार अच्छा रखती थी।
रमा, तुम सीमा बहू के साथ इतना बुरा व्यवहार क्यों करती हो?
आप तो चुप ही रहिए, आप तो अंधे हैं, आपको कुछ दिखाई तो देता नहीं कि वो घर में क्या क्या नुकसान कर रही है।
मुझे दिखाई नहीं देता तो क्या हुआ, सुनाई तो देता है ना।
एक तो वैसे ही पैसों की तंगी है, ऊपर से दोनों माँ बेटे नुकसान करते हैं, उसका पति कुछ कमाता भी नहीं है।
चाहे कितना भी कमाता है, उसमें से आधी कमाई तो तुम्हें ही देता है ना।
तो एहसान कर रहा है क्या? इस घर में भी तो रह रहा है ना, अब इतना तो देना ही पड़ेगा, रहना है तो।
वाह, अपने बेटे से हिस्सा मांग रही हो।
कह दिया ना वो मेरा बेटा नहीं है तो नहीं है, शंकर और मानव ही मेरे बेटे हैं।
तो फिर अपने दोनों बेटों से भी कमाई का आधा हिस्सा लो तुम।
शंकर तो मुझे बिना मांगे ही बहुत पैसे देता है, कम से कम कमा तो अच्छा रहा है ना, बुढ़ापे में मेरे असली बेटे ही काम आएंगे।
कोई बात नहीं, ये भी देख लेंगे।
हाँ देख लेना, अभी मानव तो शहर में पढ़ रहा है, कुछ टाइम बाद वो भी आ जाएगा, फिर आप बैठे रहना अपने बेटे बहू सौरभ और सीमा के साथ।
तुम कभी नहीं समझोगी रमा रिश्तों को।
समझने की मुझे नहीं आपको जरूरत है, देखना एक दिन आप रोएंगे पछताएंगे।
मैं तो अभी भी रो रहा हूँ, पछता रहा हूँ घर के हालात देखकर।
तो मैं क्या। तो दोपहर के वक्त दरवाजे की घंटी बजती है। रमा जैसे ही दरवाजा खोलती है, सामने उसकी बहन शमा खड़ी थी। शमा तू आजा आजा।
मैंने सोचा काफी टाइम हो गया तुझसे मिल लूं।
हाँ बहुत ही अच्छा किया। तो रमा और शमा बैठ जाते हैं। वहीं सीमा अपने खाने के लिए थाली में खाना डालकर कमरे की तरफ जाने वाली थी।
बड़ी भूख लग रही है।
अभी खाना मंगवाती हूँ, कहकर आती हूँ। रमा जल्दी से सीमा के कमरे में जाती है और देखती है कि सीमा थाली लेकर अभी बैठी ही थी कि तभी रमा आकर उसकी थाली उठा लेती है। तू क्या करेगी खाकर, सारा दिन खाती रहती है।
माँ जी, मैंने सुबह से कुछ भी नहीं खाया।
तो क्या मुझ पर एहसान किया है? तू बाद में खा लेना, और नहीं भी खाएगी तो मर नहीं जाएगी, ये मेरी बहन खाएगी। और रमा थाली लेकर वहाँ से चली जाती है और जाकर अपनी बहन शमा को वही थाली परोस देती है। तो ये देखकर सीमा को रोना आ जाता है।
खाना तो बहुत स्वादिष्ट है बहना।
अरे मैंने ही बनाया है, ये सीमा तो निकम्मी है एक नंबर की।
सौतेले बेटे की पत्नी है, तेरा क्यों करेगी, निकाल दे इनको घर से।
बस फ्री की नौकरानी मिली हुई है मुझे तो। <laughs>
तू तो कह रही है कि निकम्मी है।
अब ऐसे तो करती ही है सारा काम, पर दिल से नहीं करती।
चल पेट भर गया, अब मैं चलती हूँ।
ठीक है, जल्दी आना फिर से। तो शमा वापस चली जाती है। कुछ देर बाद सीमा उठकर रसोई में जाती है तो देखती है कि रमा एक और प्लेट में रोटी सब्जी डाल रही थी। ऐसे घूर घूर कर क्या देख रही है, नजर लगाएगी क्या?
नहीं माँ जी, मैं तो अपने लिए रोटी लेने आई थी।
अभी तो सारी सब्जी मैंने इसमें डाल ली है, अब ऐसे कर तू रात को खा लेना।
लेकिन माँ जी।
क्या लेकिन वेकिन, मुझे फिर से भूख लग गई है, अब खाऊं भी ना क्या मैं? बेचारी सीमा की किस्मत में दुख ही दुख थे, लेकिन वो किसी को कुछ भी नहीं कहती थी। उसके रोज के दिन ऐसे ही बेइज्जती और ताने सुनने में निकलते थे। Thanks for watching.